अस्सलामुअलैकुम स्टूडेंट्स, क्या हाल है आपके? उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे। और आज के इस वीडियो में बहुत ही सिंपल इजी टेक्निक के साथ ग्लिटरी makeup लुक का tutorial शेयर करने वाले हैं, जो कि आजकल काफ़ी ट्रेंडी भी है। तो आपने वीडियो को कहीं स्किप नहीं करना है, लास्ट तक हमारे साथ बने रहना है। makeup स्टार्ट कर रहे हैं हम कंटोर के साथ। आई को कंटोर करेंगे पहले पीच ब्राउन शेड के साथ, और हम लोगों ने आ, मतलब आइज़ को हल्का सा आपने स्ट्रेच करना है और जितनी आपकी क्रीज लाइन है वहाँ पर आपने कलर अप्लाई करना है और एजिस को आपने बहुत अच्छे तरीके से ब्लेंड करना है। जितना अच्छा हो सके ब्लेंडिंग हो सके उतनी अच्छी आपने जो है ना परफेक्ट तरीके वाली ब्लेंडिंग यहाँ पर कर लेनी है। अगेन यहाँ पर मैं ब्राउन कलर ले रही हूँ, डार्क ब्राउन का एक शेड शेडो जो है मैं ले रही हूँ। और ब्रश इस वक्त मैंने थोड़ा डिफरेंट लिया है, ठीक है, चेंज किया है ब्रश को। ये भी थोड़ा फ्लफ़ी ब्रश है, एंगल ब्रश है, और इसकी इसकी हेल्प से मैं पिगमेंट उठा रही हूँ और यहाँ ब्राउन कलर का शेडो क्रिएट कर रही हूँ, जिसको प्रॉपर क्रीज तक लाकर आउटर तक पूरा अच्छे तरीके से आपने ब्लेंड करना है, ठीक है। ये एक प्रॉपर एक आ, मतलब मेथड है, एक प्रोसीजर है जिसको आपने फॉलो ज़रूर करना है। अब यहाँ पर हम लोगों ने जो डार्क ब्राउन शेड है उसे आउटर कॉर्नर पर भी लगा रहे हैं और ऊपर पीच कलर के साथ जो उसका आ, मतलब कि मिक्सिंग उसकी जो है ना वो हम लोग इस तरह से कर रहे हैं, ठीक है। ये आपकी परफेक्ट तरीके से हो जाए, क्योंकि आज हम smoky glittery eye makeup look आप लोगों के साथ शेयर कर रहे हैं, तो आपने इन सारे स्टेप्स को इसी तरह से ही फॉलो करना है। ब्राउन कलर पीच कलर को, दोनों कलर्स को बड़ा ही अच्छे तरीके से आपने ब्लेंड कर लेना है, ठीक है। जब इन दोनों कलर्स की ब्लेंडिंग अच्छी हो जाएगी तो फिर आपने अगेन एक और कलर उठाना है जो कि ब्लैक कलर होगा, और ब्लैक कलर को आपने लिड पर अप्लाई करना है इस तरह से, और बिल्कुल आपने लैश के ऊपर ऊपर अप्लाई करना है और आहिस्ता आहिस्ता आपने इसको ऊपर की तरफ फैलाना है। जब आपकी ये मतलब कि एक कलर की मिक्सिंग परफेक्ट हो जाती है, फिर आपने दूसरे कलर को यहाँ पर अप्लाई करना है। अब ब्लैक कलर को आपने एकदम से बहुत ज़्यादा अप्लाई नहीं कर देना है, बल्कि आहिस्ता आहिस्ता आपने इस कलर को ब्लेंड करना है और ऊपर की तरफ उसको राउंड शेप में अपने ब्रश को घुमाते हुए ब्लेंड करना है, ठीक है। और जहाँ पे आपको लगता है कि आपका पिगमेंट कम हो रहा है, वहाँ पर आप अगेन अपने पैलेट से जो है ना वो कलर उठा सकते हैं, पाउडरी शेड उठा सकते हैं और अप्लाई कर सकते हैं। वैसे भी जो पाउडरी शेड्स होते हैं वो आसानी से ब्लेंड हो जाते हैं। अगेन मैं यहाँ पे अपना कंटोर कलर अप्लाई करूँगी, उसको ब्लेंड करूँगी अच्छे तरीके से। और सबसे लास्ट में हम लोग कंसीलर जब अप्लाई करते हैं, ब्रोबेन एरिया को हाईलाइट करने के लिए टीयर डक्ट पे जो हमारा इनर कॉर्नर वाला हिस्सा होता है वहाँ पर हम हाईलाइटर यूज़ कर रहे होते हैं। बहुत स्मोकी लुक के साथ वो लुक अच्छा लग रहा होता है। उधर भी मैं कंसीलर ही का यूज़ कर रही हूँ। और दूसरा आउटर पे अपनी जो आपने आई शेडो अप्लाई किया उसे नीट लुक देने के लिए भी मैंने यहाँ पर अप्लाई किया है। और अब मैं अपने ब्रश की मदद से पहले इसके अंदर से, यानी कि बहुत ज़्यादा अगर आपका कंसीलर लगेगा तो ब्लेंडिंग करने में मसला होगा, तो आप एक्स्ट्रा कंसीलर को अपने ब्रश की मदद से उठा लिया करें, ठीक है। और बाकी जो थोड़ा सा रह जाएगा उस कंसीलर को आपने इस तरह से किसी भी फ्लफ़ी ब्रश के आगे जो ब्रिसल्स आते हैं उनकी मदद से इस तरह से ब्लेंड करना है, ठीक है। बड़ी परफेक्टली तरीके से आपने इस कलर को ब्लेंड करना है। अगर आपका ये कलर आपने गलत तरीके से ब्लेंड किया तो ये आपके नीचे मतलब लिड तक आ सकता है, ख़राब आपकी आइस लुक को कर सकता है। तो इसलिए आपने जस्ट जो उसके एजेस हैं वहीं पर ही ब्रश की आपने सर्कुलर मूवमेंट में जो है ना वो मतलब मिक्सिंग करनी है। और अगेन यहाँ पर कंटोर कलर को यूज़ किया जा रहा है, ठीक है। और इनर कॉर्नर से भी आपने सेम उसी मेथड के साथ करनी है। और जब आप यहाँ पर अपना हाईलाइटर यूज़ करोगे तो काफ़ी डिफरेंट दिखेगा, क्योंकि यहाँ पर आपने अपने कंसीलर को अप्लाई किया हुआ है, ठीक है। थोड़ा सा ग्लिटरी लुक करने के लिए हमने यहाँ पर बस जस्ट मिस रोज़ ब्रांड का ग्लिटर अप्लाई किया है। और जितने प्रोडक्ट्स मैंने यहाँ पर अप्लाई किए हैं उनके सब के लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, आप जाकर ज़रूर चेक कीजिएगा। काफ़ी डिस्काउंटेड रेट्स पे आपको सारे प्रोडक्ट्स मिल जाएंगे, ठीक है। अब सबसे लास्ट में आईब्रोज़ की बारी आती है, ठीक है। आईब्रोज़ को आपने थोड़ा सा लिफ्ट कर लेना है, ठीक है, इस तरह से, और बड़ी अच्छी सी उसकी जो है ना आपने फिलिंग करनी है। कभी कभार अपने ब्रश को अपोजिट साइड पे चलाओ तो हमारे जो फिल जो जितनी खाली जगहें होती हैं, जितने कट्स वगैरह होती हैं, वो बहुत ही आसानी से फिल हो जाते हैं। तो मैंने यहाँ पर वो फिल कर लिया हुआ है। ऊपर से भी मैंने इस तरह से लिफ्ट करना है और बहुत लॉन्ग शेप यहाँ पर नहीं बनानी है आपने, क्योंकि लॉन्ग आईब्रो की शेप से आइज़ मज़ीद छोटी हो जाती हैं। और आपने इस तरह छोटा थोड़ा थोड़ा प्रोडक्ट लगा के और उसकी परफेक्ट तरीके वाली ब्लेंडिंग यहाँ पर कर लेनी है, ठीक है। और अब आप देखें कि हमारी आईब्रोज़ की शेप भी यहाँ बन चुकी है और थोड़ा सा हाइलाइटर मैं यहाँ पर फ्लैट ब्रश की मदद से यूज़ कर रही हूँ, ठीक है। और बड़ा बहुत ही सिंपल सा इजी सा आज का ये makeup था, लेकिन आजकल इस makeup को काफ़ी ज़्यादा लाइक किया जा रहा है। आप देखेंगे कि ये जस्ट फाइव मिनट में हो जाने वाला makeup होता है और इसको आप क्विकली तरीके से कर सकते हो, ठीक है। ये glittery smokey eye makeup look है। और अब मैं यहाँ पर अपना वाटर प्रूफ लाइनर को यूज़ कर रही हूँ, ठीक है, जिसको इनर से भी थोड़ा सा विंग बना रही हूँ, आउटर से भी हल्का सा विंग बना रही हूँ, क्योंकि स्मॉल आइज़ पे ही आज भी हम काम कर रहे हैं तो बहुत ज़्यादा ज़्यादा विंग बनाने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। अच्छा, ये हमारा फिनिशिंग लुक है। मस्कारा लगाएंगे, लैशेज़ लगाएंगे यहाँ पर और फिर मज़ीद और मतलब खूबसूरत लगेंगी हमारी आइज़। और इस तरह से हमने इस ये party makeup लुक जो है ना वो अचीव किया है। उम्मीद है कि आपको अच्छा लगा होगा। लाजमी से कमेंट करके बताया करें, क्योंकि काफ़ी मेहनत होती है वीडियोस को बनाने में, आप तक पहुंचाने में, एडिटिंग में, और आप लोगों को जस्ट देख के उसको लाइक करने में कुछ भी टाइम नहीं लगता है, ठीक है। आइस के अंदर हम जो फिल कर रहे हैं ये क्राइलोन ही की टीवी पेंट स्टिक का नंबर है फोर्टी फाइव। इसको मैंने इस तरह से एक छोटे ब्रश की जो पिछली डंडी होती है उसके साथ आंखों के अंदर अप्लाई कर लिया हुआ है। और आंखों के नीचे भी आपने सेम जो कंटोर वाला शेड है, पीच ब्राउन शेड है, उसको मैंने अप्लाई किया है, ठीक है। ये देखिए जी, अब इस तरह से आपने छोटे ब्रश के साथ अप्लाई करना है, इससे लुक और मज़ीद खूबसूरत आएगी। वैसे भी क्लाइंट ने जब लेंसेज वियर किए होती हैं तो आइज़ और भी ज़्यादा खूबसूरत लग रही होती हैं, ठीक है।
कुछ लोगों को लेंसेज बहुत ही ज़्यादा सूट करते हैं, कुछ लोगों लोगों को लेंसेज से एलर्जी वगैरह होती है, रेड हो रही होती है आइज़, तो जिनकी आइज़ रेड हो रही होती है उनसे रिक्वेस्ट करें कि लेंसेज के बगैर ही makeup करवा लें या फिर कोई अच्छी क्वालिटी के लेंसेज वियर करें, ठीक है। और ये देखें जी अब हमारा फिनिशिंग लुक, उम्मीद है अच्छा लगा होगा, लाजमी कमेंट करके बताइएगा। इजाज़त दीजिएगा, अल्लाह हाफिज़।